सच, साहस, सरोकार।
नमस्कार, मैं हूँ गौरव श्रीवास्तव और आप हमारे साथ देख रहे हैं हमारा खास कार्यक्रम बात अपने देश की। इस समय देश में तमाम तरह के मुद्दे ज्वलंत हैं और उन मुद्दों के बीच में एक मुद्दा ऐसा ज्वलंत हो चुका है जिसका सीधा सरोकार आम जनता से है, क्योंकि कहीं ना कहीं इस मुद्दे का लाभ जनता को भी मिलता है तो कहीं ना कहीं इसका लाभ राजनीतिक दल भी ले रहे हैं, क्योंकि वो नए नए वादे करते हैं और वादे के अनुरूप जब काम करते हैं और जनता को लाभ पहुंचता है तो जनता भी इस चुनावी रणनीति को समझते हुए अपना समर्थन देती है और सरकारें भी बनती हैं। तो कहीं कहीं वादे विफल भी हो रहे हैं और लोग इन वादों के सहारे सोचते हैं कि हम सरकार बना बना लेंगे, तो पर वहाँ पर सीटें तक नहीं मिल रही हैं। तो ये भी एक विचित्र बात है। पर चूंकि मामला अहम है इसलिए इस पर एक याचिका दाखिल की गई और याचिका दाखिल की अश्विनी कुमार उपाध्याय ने, और मामला था मुफ्त की राजनीति यानी रेवड़ी कल्चर, जिसको लेकर इस समय राजनीति चरम पर है और स्थिति यह है कि बड़े-बड़े राजनीतिक दल इस समय इस पर बयान देने से बच रहे हैं। हालांकि लगातार इस पर सुनवाई जारी है और सुनवाई सुप्रीम कोर्ट में हो रही है। कल भी सुनवाई हुई थी और सुनवाई में अहम फैसला लेते हुए सुप्रीम कोर्ट ने आदेश दिया कि सभी राजनीतिक दल 20 अगस्त तक इस मामले में इस याचिका पर अपना अपना पक्ष रखें, अपना अपना जवाब पेश करें और 20 तारीख के बाद 23 अगस्त को इसकी फिर सुनवाई होगी। मुद्दा है और मुद्दा का नाम है रेवड़ी कल्चर। जी हाँ, मैं आपको बता दूं कि इस समय जो मुफ्त की राजनीति चल रही है उसको लेकर सुप्रीम कोर्ट में याचिका दाखिल की गई अश्विनी कुमार उपाध्याय की तरफ से, और उन्होंने इस मुफ्त की राजनीति को नया नाम दिया और कहा इसको रेवड़ी कल्चर, यानी आप अपने हिसाब से मुफ्त की रेवड़ी बांटिए, चाहे लैपटॉप बांटिए, चाहे मुफ्त बिजली बांटिए, चाहे टैबलेट बांटिए, चाहे मोबाइल फोन बांटिए, चाहे आवास बांटिए, चाहे राशन बांटिए और जनता का वोट लीजिए। और इस पर याचिका दाखिल करने के बाद सुप्रीम कोर्ट में इस पर सुनवाई चल रही है। सुप्रीम कोर्ट की जो बेंच है, जो पीठ है, जिसमें तीन जज शामिल है, जिसमें सीजीआई एनवी रमना, जेके माहेश्वरी और हिमा कोहली, तीन जजों की पीठ इस पर सुनवाई कर रही है। सबसे महत्वपूर्ण बात यहां पर यह है कि सुनवाई तो हम कर रहे हैं, पर सुनवाई के बीच भी एक बात अहम है कि सुप्रीम कोर्ट ने कहा है कि ये जो कल्चर है इस पर हम कोई कानून नहीं बना सकते और ना इस पर कोई बड़ा फैसला दे सकते हैं। इसके लिए केंद्र सरकार कोई कानून बनाए और उसने अपनी जो ज्ञान है वो केंद्र सरकार के पाले में डाल दी। हालांकि सुनवाई जारी है और याची की तरफ से जो वकील है वो लगातार इस पर दलील दे रहे हैं।
और साथ ही साथ ये भी कहा जा रहा है कि रेवड़ी कल्चर खत्म किया जाना चाहिए। अब अहम में ये रेवड़ी कल्चर है क्या? भाई रेवड़ी कल्चर जो आपकी बिजली, स्कूटी, मोबाइल, टैबलेट, मुफ्त राशन, आवास, इस तरह की योजना है, इनको मुफ्त बिजली, मुफ्त पेयजल, इन इस तरह की योजनाओं को रेवड़ी कल्चर कहा गया है। अब मैं अगर बता, बात बताऊं कि जो मुफ्त की व्यवस्था है उसकी एक अलग बेहतर है, एक धारणा है, एक व्यवस्था है। हमारे देश का संविधान के अनुच्छेद 38 के मुताबिक लोगों के बीच की असमानता को खत्म करने के लिए, गरीब अमीर के बीच की दूरी कम करने के लिए, जो पिच-, जो ऐसे तबके के लोग हैं जिनको लाभ नहीं मिलता है, उनके लिए ये व्यवस्था लाना उचित है और अनुच्छेद यही बोलता है। और उनके लिए अगर इस तरह की योजनाएं लाई जाती हैं तो वो गलत नहीं है, इसलिए इन योजनाओं को गलत नहीं कह सकते। और हमारे जो राजनीतिक दल हैं वो अनुच्छेद 38 को ही अपना आधार बना लिए हैं। उनका कहना है कि हम यहाँ पर दूरी कम कर रहे हैं और लोगों को लाभ पहुँचा रहे हैं, जो विकास के मुख्य धारा से अलग है उनको लाभ दिया जा रहा है, इसलिए ये हमारी योजना है वो रेवड़ी कल्चर नहीं है, ये हमारी लोक कल्याणकारी योजना ही है, यानी जन कल्याणकारी योजना है। जन कल्याणकारी योजनाएं आज से काफ़ी समय पहले जब हमारे देश में संविधान के निर्माता डॉक्टर भीमराव अंबेडकर जी रहे तो उन्होंने एक बात स्पष्ट कही थी कि अगर कोई देश प्रगति करना चाहता है और किसी देश में अगर मुफ्त सेवा मिलनी चाहिए तो मुफ्त सेवा मिलनी चाहिए आपकी शिक्षा की, और वो मिलनी चाहिए स्वास्थ्य की, यानी मेडिकल की। पर हमारे देश में स्वास्थ्य और शिक्षा को इतना ज़्यादा ना कोटा दिया जाता है, ना इतना ज़्यादा वजन दिया जाता है, और यहाँ पर मुफ्त सेवाएं किसी अन्य माध्यम की मिलती रहती हैं। हालांकि दलों का अपना कहना है कि टैबलेट, मोबाइल, लैपटॉप इससे लाभ मिलेगा, पर सबसे बड़ी बात है कि लैपटॉप मिला कितनों को, टैबलेट मिला कितनों को, मोबाइल फोन मिला कितनों को। अगर हम कोटा बना के छात्रवृत्ति देते हैं छात्रों को, ये बेहतर पहल है। अगर हम कोटा बना के शिक्षा को मुफ्त करते हैं, बेहतर पहल है। अगर हम एक शिक्षा नीति बनाते हैं और शिक्षा नीति में बड़े-बड़े बोर्ड हैं हमारे देश में, और उन बोर्डों को, चाहे वो इंग्लिश मीडियम बोर्ड हो, चाहे हिंदी मीडियम बोर्ड हो, चाहे रीजनल बोर्ड हो, उन सारे सारे बोर्डों को एक साथ करके एक नीति बनाते हैं, शिक्षा को फ्री करते हैं, ये बेहतर पहल है, इस पर कोई तकलीफ नहीं होनी चाहिए। अगर हम इसके अलावा मेडिकल क्षेत्र में पहल करते हैं कि मेडिकल क्षेत्र में हम इलाज फ्री करते हैं, मेडिकल क्षेत्र में हम जो व्यवस्था है वो फ्री करते हैं, मेडिकल क्षेत्र में जो हम जांचें हैं उन चीज़ों की, अगर गंभीर मरीज है तो वो फ्री करते हैं, तो बेहतर पहल होगी। हालांकि केंद्र सरकार की आयुष्मान कार्ड योजना है वो भी ऐसी ही है, पर योजना में कितने लोग लाभान्वित हो रहे हैं वो भी अहम बात है, क्योंकि शिक्षा और मेडिकल स्वास्थ्य, इस पर देश के प्रत्येक नागरिक का समान अधिकार है। जो संविधान का अनुच्छेद बोलता है कि लोगों में असमानता ना रहे, उसके मुताबिक शिक्षा और स्वास्थ्य दोनों पर बेहतर पहल होनी चाहिए और इन पर आपको ऐसी व्यवस्था लागू करनी चाहिए कि इस पर लोगों को दिक्कतें ना रहें। अगर कोई गरीब हो तो वो भी डॉक्टर बन सके, अगर कोई अमीर हो वो भी डॉक्टर बने, क्योंकि उसका संसाधन है। पर अगर कोई गरीब डॉक्टर बनना चाहता है, गरीब उच्च शिक्षा लेना चाहता है, तो वहाँ पर शिक्षा का लाभ मिलना जरूरी है। पर यहाँ पर गरीब को अगर उच्च शिक्षा लेनी है तो उसके लिए उसको लेना पड़ेगा लोन, बैंकों से लोन लेना पड़ेगा। उसके माता पिता जब संघर्ष करेंगे, अपना पेट काट काट के पैसा जमा करेंगे, तभी वो गरीब मुख्य शिक्षा के योग्य हो पाएगा, उच्च शिक्षा के लिए जा सकेगा। ये उस तबके की बात कर रहा हूं जो हमारे देश में सर्वाधिक है, क्योंकि आज भी हमारे देश में की जो प्रतिशत की बात करें तो गरीब लोग ज़्यादा हैं, अमीर लोग कम हैं, गरीब ज़्यादा है, क्योंकि आंकड़ा बताता है, ये वर्ल्ड बैंक की रिपोर्ट बताती है, ये विश्व का परिदृश्य बताता है और लगातार इस पर काम हो रहा है। हालांकि मेरा मानना यह है कि सरकारें लगातार काम भी कर रही हैं, जो गरीब वर्ग है उसको आगे लाने के लिए आवास भी दिया जा रहा है, राशन भी दिया जा रहा है, रोजगार भी दिया जा रहा है, स्वरोजगार की भावना भी उनके अंदर बनाई जा रही है, बढ़ाई जा रही है, बताई जा रही है कि अब आपको अगर आप स्वरोजगार शुरू करते हैं तो निश्चित रूप से आपको नौकरी नहीं करना है, आप दूसरे को रोजगार दे सकते हैं। और जाहिर तौर सी बात है, भारत में जहां इस तरफ युवा वर्ग आगे बढ़ रहा है, जनसंख्या आगे बढ़ रही है और 2050 के एक अनुमान के मुताबिक 2050 तक भारत में जो युवाओं की जनसंख्या होगी वो 60 से 70% होगी। अब 60 से 70% युवाओं के लिए सरकारी नौकरी उपलब्ध कराना मुमकिन ही नहीं है। 60 से 70% युवाओं के लिए, देश की जनसंख्या के हिसाब से बता रहा हूं आपको, उन युवाओं को निजी सेक्टर में नौकरी उपलब्ध कराना संभव नहीं है। पर अगर वो युवा स्वरोजगार खोल लेंगे, निश्चित रूप से वो खुद तो लाभान्वित होंगे ही, खुद वो रोजगार रहेगा, साथ ही वो अपने साथियों को 20 से 25 50 लोगों को रोजगार दे सके, ये संभव हो सकता है। पर ये संभव होगा कैसे? स्वरोजगार की भावना पनपेगी कैसे? जब वो साक्षर होगा। जब वो साक्षर ही नहीं होगा तो ये भावना पनपेगी कैसे? जब उसको तमाम चीजें व्यवस्थित नहीं मिलेंगी तो पनपेगा कैसे? अगर उसको लोन के लिए बैंकों के चक्कर लगाने पड़ेंगे, अपनी समरी देनी पड़ेगी, मार्गेज कराना पड़ेगा, संपत्ति गिरवी रखनी पड़ेगी, तो वो आगे बढ़ेगा कैसे? तो यहां पर जो व्यवस्था है वो साक्षरता और स्वास्थ्य सेवा के लिए मुफ्त मिलनी चाहिए। पर यहां पर दोनों ही व्यवस्थाओं में हम बात करते हैं पर घोषणा इनको लेकर नहीं होती, क्योंकि अगर हम लैपटॉप बांटते हैं, मोबाइल बांटते हैं, टैबलेट बांटते हैं, स्कूटी बांटते हैं, तो ये गिने चुने लोगों के लिए है, सबके लिए नहीं है। जिसकी आबादी बड़ी है और अलग-अलग राज्यों की आबादी भी बड़ी है। उत्तर प्रदेश की बात करें तो यहाँ पर बड़ी आबादी है, और इतनी बड़ी आबादी के लोगों को हमेशा के लिए सुविधाएं देना सक्षम नहीं है। और राजनीति भी मुफ्त की, जो इस समय रेवड़ी कल्चर का जो मामला मुद्दा गरमाया हुआ है वो भी अहम है। क्यों अश्विनी उपाध्याय कहना है कि जिस तरह से मुफ्त की बिजली, मुफ्त का राशन, हालांकि मुफ्त के राशन की यहाँ बात मैं थोड़ा सा इसको अगर मैं व्याख्या करूंगा तो यहाँ पर मुफ्त के राशन की शुरुआत ऐसे नहीं हुई। यहाँ पर हमारे समय, हमारे देश में समय से यहाँ पर आपको सरकारी राशन की दुकान होती थी, वो आज भी है, और उसके माध्यम से गरीब लोगों के लिए ये व्यवस्था बनाई गई है जो पात्र हैं। पर जब कोरोना आया था उसके चलते लाखों करोड़ों लोगों का जो रोजगार था वो छिन गया था। लोग स्थिति थी, पैसा नहीं था, अपने परिवार को चलाने के लिए समस्या आ रही थी। उसको देखते हुए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने एक बड़ा फैसला लिया और उन्होंने कहा हम सभी देश के सभी नागरिकों को जो कि ज़रूरतमंद हैं, उनको जहाँ पर राशन नहीं है, उनके परिवार को भूखे नहीं मरने देंगे। और यहाँ पर 80 करोड़ लोगों को राशन की व्यवस्था की गई। इसमें कई राज्यों ने अपने माध्यम से भी मुख्यमंत्री राशन योजना की शुरुआत की। इसमें मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ भी शामिल हैं, जो कि उत्तर प्रदेश के दूसरी बार मुख्यमंत्री बने हैं। और जब उन्होंने दूसरी बार शपथ ग्रहण किया था, उन्होंने उस दिन भी एक बड़ी घोषणा करते हुए कहा था कि हम मुफ्त राशन योजना को कंटिन्यू करेंगे, क्योंकि अभी भी उत्तर प्रदेश जैसा बड़ा राज्य कोरोना महामारी के जो दंश है उससे अभी तक उबर नहीं पाया है। पर ये राशन योजना के अलग अगर हम छोड़ दें तो मुफ्त बिजली, मुफ्त पेयजल और मुफ्त व्यवस्थाएं, मुफ्त आवास, जो ऐसी व्यवस्था है जो कि पात्र के अलावा अपात्र लोगों को भी मिल रही है, इसका नुकसान हो रहा है। अगर हम लोगों को साक्षर बना देंगे, अगर हम लोगों को उन्नत बना देंगे, अगर हम लोगों को मेडिकल लाभ देंगे, अगर हम लोगों को स्वस्थ रखते हुए उनको विकास की प्रगति में आगे बढ़ाएंगे, तो निश्चित रूप से उनको किसी भी मुफ्त योजना की जरूरत ही नहीं पड़ेगी। एक सीधी सीधी सोच है, जब हम अगर अपने पड़ोसी देशों की बात करें तो वहां पर तमाम तरह की जो सुविधाएं मुफ्त दी जाती हैं, चाहे शिक्षा की बात करें, चाहे मेडिकल की बात करें, स्वास्थ्य की बात करें, क्योंकि ये दोनों सुविधाएं मुफ्त होना बहुत आवश्यक है और इसमें कोई विकल्प नहीं होना चाहिए। क्योंकि जब गरीब और अमीर के बच्चे एक साथ पढ़ेंगे तभी इस तरह की व्यवस्था आगे बढ़ पाएगी कि लोग साक्षर हो सकेंगे। कि जब आदमी साक्षर होता है तो उसका विवेक उसको बताता है कि उसको आगे करना कर, क्या करना है, और उस विवेक के मुताबिक वो अपने हिसाब से अपनी जो भविष्य है वो चुन सकता है कि उसको नौकरी करनी है, कि उसको रोजगार देने वाला बनना है या रोजगार लेने वाला बनना है। क्योंकि अगर आपको मुफ्त की राजनीति खत्म करनी है तो उसके लिए आपको स्वास्थ्य और शिक्षा जैसी व्यवस्थाओं पर अपना ध्यान केंद्रित करना पड़ेगा। और अगर आपको वास्तव में कुछ मुफ्त सुविधा देनी है तो आप इस सेक्टर में दे सकते हैं। और इसके लिए आप बजट बनाइए बाकायदा कि क्या हमको बजट बनाना चाहिए जिससे हमारे देश में, हमारे प्रदेश में, हमारे ज़िले में जो मेडिकल की सुविधा है मुफ्त हो जाए, वो कम हो जाए, सस्ती हो जाए। पर यहाँ पर हम देख रहे हैं जिस तरह से लगातार टैक्सेस बढ़ रहे हैं, कई बड़े राज्यों के बड़े शहरों में रेट बढ़ा दिए गए हैं, रजिस्ट्रेशन का रेट बढ़ा दिया गया, जांचों की दर बढ़ा दी गई है, तो फिर भी मुफ्त का रास्ता मेडिकल सेवाएं कैसे हम बोल सकते हैं? केवल महामारी के समय देश को लाभान्वित करना, महामारी के समय देश के लोगों को ऑक्सीजन उपलब्ध कराना, केवल महामारी के समय देश के लोगों को मुफ्त जो है मेडिकल लाभ देना ही केवल रणनीति नहीं होनी चाहिए। हमारा देश बहुत बड़ा है और हमारे देश में लगातार तमाम तरह की व्यवस्था ऐसी समय से लागू होती रहती है जिनका लाभ आम जनता को मिलता है। पर अगर हम शिक्षा और स्वास्थ्य को लेकर जागरूकता बढ़ाते हुए उस सेक्टर में, उस क्षेत्र में अगर हम लोगों को लाभ पहुंचाएंगे तो निश्चित रूप से इस लाभ का हमको सकारात्मक परिणाम प्राप्त होगा। और वो इसलिए होगा क्योंकि जब लोग स्वस्थ रहेंगे, उनके साथ जिंदगी सर कोई दिक्कतें नहीं रहेंगी, तो निश्चित रूप से वो आगे बढ़ेंगे। और साथ ही साथ जब उनको शिक्षा का जो व्यवस्था है वो कम दरों में या मुफ्त में मिलेगी तो निश्चित रूप से वो पढ़ते भी नजर आएंगे। और जो हम सोचते हैं कि पढ़ेगा इंडिया तभी बढ़ेगा इंडिया, उस चीज़ की जो कल्पना है वो पूरी हो पाएगी। क्योंकि हम देख रहे हैं कि आज भी अगर हम मेडिकल व्यवस्था की बात करते हैं तो मेडिकल व्यवस्था में आपने देखा होगा तमाम तरह की चीज़ें आती है सामने कि स्ट्रेचर नहीं मिल रहा है, एम्बुलेंस नहीं मिल रहा है, फिर सब रोड पर हो जाता है, गाड़ियों में हो जाता है, लोग दवाओं के अभाव में मर जाते हैं, लोग एक्सपायरी डेट खाकर की जो डेट की दवा है उनका उपयोग करने पर मजबूर हो रहे हैं, लोग सरकारी दवाओं का दुरुपयोग कर रहे हैं। और साथ ही साथ एक भ्रष्टाचार और होता रहता है कि जो डॉक्टर होते हैं वो सरकारी दवाओं की जगह ऐसी दवाओं को लिखते हैं जो कि बाहर से उपलब्ध होती है। तो निश्चित रूप से यहाँ पर मैं यहाँ पर किसी भी विशेषज्ञ या किसी भी डॉक्टर के लिए कोई आक्षेप या पटाक्षेप नहीं कर रहा हूँ, ना मैं उन पर कोई आरोप लगा रहा हूँ, पर ऐसी चूंकि व्यवस्था इस समय देश में चल रही है और थोड़े से लालच में हम जो आम जनता है उसको उस व्यवस्था से मरहूम कर देते हैं जिसके लिए वो हमारे देश का अधिकार रखती है, उसका मौलिक अधिकार है, देश में तमाम चीज़ों पर उसका अधिकार है और वो उसको मिलना चाहिए। पर हम कुछ लालच के चक्कर में या कुछ व्यवस्थाओं के संक्रमित हो गए के बाद उन व्यवस्थाओं में अपने आप को ढालने के बाद ऐसी चीज़ों को दूर रखते हैं। तो मेरा मानना यह है कि हमारे देश में स्वास्थ्य सेवाओं में तमाम तरह की प्रगति बहुत आवश्यक है। हमारा देश आज भी स्वास्थ्य सेवाओं में पीछे है, हमारा देश आज भी स्वास्थ्य सेवाओं में उस स्तर पर नहीं आ पाया है। मैं मानता हूँ कोरोना महामारी से वैश्विक लोग रूप से लोग मरे और वहाँ पर ऐसे देश भी जो है लोगों को नहीं बचा पाए जो कि स्वास्थ्य सेवा बहुत उन्नत थे। और अगर उसके मुताबिक अगर हम तुलना करें भारत की तो यहाँ पर तब भी हमने लोगों को बचाया है, चाहे वैक्सीन के माध्यम से और चाहे व्यवस्थाओं के माध्यम से, चाहे रणनीति के माध्यम से। पर कहीं ना कहीं अगर हम अन्य कोरोना को छोड़ देते हैं तो अन्य व्यवस्थाओं को देखते हैं तो निश्चित रूप से यहाँ पर स्वास्थ्य सेवाओं की जो कमियाँ हैं वो कमियाँ कहीं कुछ नज़र भी आती है, चाहे वो बेडों को लेकर बात हो, चाहे ऑक्सीजन को लेकर बात हो, चाहे अन्य व्यवस्थाओं को लेकर बात हो, चाहे इलाज को लेकर बात हो, चाहे इंजेक्शन को लेकर बात हो, और चाहे कमरों को लेकर बात हो, और चाहे दवाइयों को लेकर बात हो, चाहे सर्जरी को लेकर बात हो, यहाँ पर तमाम तरह की चीज़ों पे यहाँ पर आप चाहेंगे तो ये बजट के माध्यम से इस योजना को जो आप मुफ्त रेवड़ी जो जो उपाध्याय जी जो याचिका दाखिल किए हैं सुप्रीम कोर्ट ने, उस अगर मुफ्त रेवड़ी शिक्षा और स्वास्थ्य पर दी जाएगी तो निश्चित रूप से इस पर कोई भी दल को कोई दिक्कत नहीं होगी। पर मुफ्त रेवड़ी केवल बिजली देने में, मुफ्त रेवड़ी केवल लैपटॉप और टैबलेट देने में बताई जाएगी तो निश्चित रूप से मुफ्त रेवड़ी ही मानी जाएगी। क्योंकि जब हमारा देश स्वास्थ्य और शिक्षा पर प्रगति करेगा, हमारे देश के लोगों को स्वास्थ्य और शिक्षा जैसी सुविधाएं मुफ्त में मिलती नजर आएंगी या कम दरों में मिलती नजर आएंगी, तो निश्चित रूप से भारत का विश्वगुरु बनने का जो सपना है वो भी कहीं ना कहीं पूरा होता नजर आएगा। तो हम अपने इस कार्यक्रम के माध्यम से सभी राजनीतिक दलों से यही उम्मीद करते हैं कि अगर आपको जो आदेश सुप्रीम कोर्ट से मिला गया अपनी राय रखनी, तो निश्चित रूप से अगर हम बिजली की बात करते हैं, अगर हम मुफ्त पेयजल की बात करते हैं, अगर हम मुफ्त आवास की बात करते हैं, अगर हम मनरेगा की बात करते हैं, तो हमको शिक्षा और स्वास्थ्य के लिए बात करनी चाहिए और ऐसी व्यवस्था लागू करनी चाहिए जिससे समाज का कुछ लोग नहीं बल्कि पूरा समाज लाभान्वित हो, और तभी हम मान सकते हैं कि हमारा देश विकास की उस पर अग्रसर होगा कि हम विकास से विकसित हो सकेंगे। तो आज की चर्चा में इतना ही। अगली बार फिर किसी नए मुद्दे के साथ होगी मुलाकात। तब तक कि मुझे यानी गौरव श्रीवास्तव को दीजिए इजाजत। नमस्कार।
कुछ भाव पुष्प।